साथियों हमारा जोर भारतिय रेल्वे को आधुनिक बनाने के साथ ही परियावरन फ्रेंड्ली बनाने पर भी है बहुत जल्द भारत के शत प्रतिशत रेल्ट्रेक्स इलेक्ट्रिफाइड होने जा रहे हैं यानी कुछी वर्षों में भारत की सारी ट्रेने सिर्फ बिजली से चले चला करेगी इससे परियावरन की कितनी बड़ी मदध होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं नव वर्षों में सोलर पैनल से बिजली बनाने वाले रेल्वे स्टेशनों की संख्या भी बारा सो से जादा हो गई हैं लक्ष यही है कि आने वाले समय में सभी स्टेशन ग्रीन एनर्जी बनाएं हमाजी ट्रेनों के करीब करीब सत्तर हजार डिबेग सत्तर हजार कोचीज में LED लाइट्स लगाई जा चुकी है ट्रेनों में बायो टॉइलेट्स की संख्या भी 2014 के मुकालेब 28 गुना जादा हो गई है ये जितने अमरिद स्टेशन बनेंगे ये भी ग्रीन बिल्लिंग्स के मानकों को पुरा करेंगे 2030 तक भारत एक ऐसा देश होगा जिसकी रेलवे नेट जीरो एमिशन पर चलेगी